इस देश को अरजगता की तरफ बीजे पी लेकर के जा रही है। हिंदू, मुसलमान बस इससे जादा कुछ नहीं। कोई उद्धा नहीं कि इस देश में शिक्षा का क्या स्थार होना चाहिए, रोजगार का क्या स्थार होना चाहिए, जलित पिछडों के हाकों का क्या स्थार होना चाहिए, अलप संक्यों के लिए किस तरीके से सुविधाय होनी चाहिए, वकीलों के लिए सुविधाय होनी चा नहीं, जुडीसियल सिस्टम मजबूत है, हम यह नहीं कह रहे कि मजबूत नहीं है, पर आप समझजिए कि बार-बार अटैक करने से कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम हो रही है ना इसी की वजे से, आप समझिए कि सुप्रीम कोट के चीफ जस्टिस ये बात कह रहे हैं, कि कान पूडिशिरी को अटैक किया जा रहा है आप ये सरिफ और सरिफ इस देश की जो डेमोक्रिटिक वैल्यूज है उनको मारने के लिए लोगों के उपर में अटैक हो रहे हैं मैं दिल्ली में जंतर मंतर पर इस वक्त मौझूद हूँ जहां पर आज तमाम एड़ोकेट्स जो है एड़ोकेट्स प्रोटेक्शन एक्ट की मांग को लेकर के आज ब्रोट पिरदर्शन पर उतरे हैं सडकों पर आए हैं जंतर मंतर पर तमाम एड़ोकेट्स हैं मेरे साथ में सर हैं सर आपका परीचे और आज जो आप मांग जिस मांग को लेकर आएं वो मोद्दे के वारे मेरा नाम ओमकर कुश्वाहा है मैं IYC Legal Cell में कर रहे थूँ और काफी पिछले कई सालों से IYC के लिए काम कर रहा हूँ इंडियन यूट कॉंग्रिस के लिए देखे एक घटना होती है इस दिल्ली जैसे बड़े शहर में और उस घटना में एक नामी वकील जो दिल्ली के बड़े नामचीन वकील जिनकी अच्छी प्राक्टेश जनका एक अच्छा रास्ता खेलता परिवार एक अच्छे क्लाइंटेज वो सब उजड़ जाती है क्योंकि उनके उपर एक ऐसा जानलेवा हमला किया जाता है जिसकी वज़े से उनको उनके मृत्यू हो जाती है आज 19 स्वरगी नर्वाल साहब की याद में हमने एक केंडल केंडल मार्च कर है कि देश के अंदर काफी हद तक इस देश का नागरिक इस देश का वकील इस देश का हर कोई वो व्यक्ति जो इस देश को इस देश की लोकतंत्र को बचाने का पुरा प्रयास कर रहा है ऐसे लोगों को बार बार ऐसे लोगों के उपर बार बार दुर घटना हो रही है उन दमोक्रेसी को बचाने के लिए कुछ लोग हमेशा खड़े रहते हैं और कभी भी जब इतिहास लिखा जाएगा तो यह जरूर लिखा जाएगा कि कुछ लोग थे जब ऐसी कोई गटना हुई तो उस गटना के अगेंस्ट में उस गटना को खंडित करते वे कुछ लोग मांग कर रहे थे तो उन्हीं लोगों की स्ट्रेणी में अटलीस्ट हम लोगों का नाम जरूर लिखा जाएगार हमारे अगेंस्ट कुछ हो तो जो भी ऑफिंस या क्राइम हो रहे है वो कॉगनिजिबल हो एटलीस हम भी सिक्यूर फील करें सामने वाला बंदा भी सोचे कि यह वक इसे से हमारी प्रॉपर्टी गई हमारे ये बंदा जेल में है तो आप ही खड़े हो जाते हैं कि अंसे इन से बादला लेना है तो यह तो हमारा profession है कि हम जस्तिस दिला रहे हैं न्याय दिला रहे हैं लोगों की बातो को इस देश में न्याय प्रणाली में हम एक एहम हिस्सा है और हम मैं चाहती हूँ कि हमारे लिए ये प्रोटेक्शन एक्ट जो है इंप्लिमेंट हो रहा है पुलिस और इसमें कोर्ट इन सब चीजों से आपको नहीं लगता कि आपको न्याय मिलेगी देखे प्रिवेंट करने के लिए अभी तो क्या है हम यह हो गया अगर एक परसनल होता है तो पुलिस न्याय सब होता है बिलकुल मिलेगा टाइम सिल मिलेगा पर एक डर तो होना चाहिए कि हमारा परसनल रीजन नहीं है और हमारा प्रोफिशन ऐसा है कि हम इतने इंसिक्योर वातावरण में रहते हैं कभी भी कौन हमारा दुश्मन बन जाए अगर मैं मुझे पता होता है कि कौन मेरे दुश्मन है पर यहां तो मुझे पता ही नहीं कि मैंने कितने केस लड़े और किसकी नजरों में हम आ गए तो बात यहां यह है आप इस विशे को क्यों नहीं उठा रहे हैं कि इस देश के मुख्य नायदी इस बात को लेकर के गंबीरता से कर रहे हैं कि καनून जो पास हो रहे हैं इस डेश के ृचिंद के इस बात को लेकर अट को लेके और कि डिया जाता है इक पॉज aटर शेप लिया जाता उसी तरीके का पॉजटिएव स्टेप क्या हम पूरे देश में नहीं नहीं ले सकते ये सरिफ और सरिफ इस देश की जो democratic values है उनको मारने के लिए लोगों के उपर में attack हो रहे हैं और उनी attacks में जो मंचले लोग होते हैं उनमें से किसी मंचले ने हमारे साथी जो हमारे साथ कल तक उठते थे बैठते थे काफी हमारे साथ खुश होते थे उनकी खुशी में हम को दुखी होते थे उनको ऐसी घटना देखने को में कि एक पूर्व में पद्धती रहती थी जब इंद्रा गांदी जी जैसे एक कद्धावर कांग्रेस के नीता को अलाबादाई कोट ने मना कर दिया तो कर दिया पर वो पद्धती आज कहां दिख रही है आज कोटों में जरे पड़े हैं सुप्रीम कोट के जजिस ने पीछे पिछले दो साल पहले आपको द्यान होगा कि जजिस ने बैट करके एक बड़ा संयुक्त मोर्चा निकाला था कि डेमोक्रेसी को और जुडिशिरी को अटैक किया जा रहा है आप लोग इस चीज से वाकिफ होंगे नही जो पास किये जा रहे हैं वो विदाउट डिबेट के किये जा रहे हैं म्यूट तंत्र को हावी कर दिया गया है संसद में बोलने नहीं दिया जा रहा है हमारे कांग्रेस के निताओं को संसदों को बोलने नहीं दिया जा रहा है ने रहा हम लोग देखि अरजक्ता की तरफ जा रहे इस देश को अरजक्ता की तरफ बूजेपी लेकर जा रहे है हिंदू मुसल्मान बास चाहिए नहीं कोई उद्दा नहीं कि इस देश में आप मोस सतहु सब्सक्राइब सब्सक्राइब सब के लिए एक जैसा है तो प्रोटेक्शन एक इसलिए होना चाहिए क्योंकि आप समझे कि एक आदमी जो आपके लिए लड़ रहा है और उस जगा लड़ रहा है जहां से यह पूरा देश चल रहा है आप समझे जिवडीश्री एक इंडिपेंडेट इंस्टिट्यूट है व उस तरीके के लोग जो उन चीजों को डिमांड करते हैं उन चीजों की बाते करते उन पर अटेक होगा तो फिर आप समझे कि फिर बचा को आप लोगों की बाते रखने वाला कोई बचे गानी वाइशाब आप समझे कि कूश नहीं किया ता दिल्ली पुलिस और वो जो था उसके लिए कानूनी प्रक्रिया है उस प्रक्रिया में पूरे क्या वाइरल रहा हो रही थी जगड़े वाली वीडियो तेंगे लिए ऑसा है ने कुछ पारे में उतना कुछ द्यान नहीं है कर दो